Hello student, सो अब हम लोग डिस्कस करते हैं Tacheometry. Tacheometry मेथड क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। Tacheometry मेथड को डिफाइन किया जा सकता है ऑप्टिकल डिस्टेंस मेजरमेंट मेथड, क्योंकि यहाँ पर डिस्टेंस का मेजरमेंट किया जाता है ऑप्टिकल तरीके से, इसीलिए इस मेथड को हम लोग ऑप्टिकल डिस्टेंस मेजरमेंट मेथड कह सकते हैं। So tacheometric method nothing but the optical distance measurement method. इसके पहले भी हम लोग कुछ मेथड्स को डिस्कस किए हैं जहां पर डिस्टेंस का मेजरमेंट किया जा रहा था, जैसे चेनिंग और टेपिंग। अगर टेक्योमेट्रिक मेथड को कंपेयर किया जाए चेनिंग और टेपिंग के साथ, तो फ्लैट ग्राउंड पर टेक्योमेट्री की एक्यूरेसी कम निकल के आएगी, बट वहीं पर बात की जाए रफ टेरेन की और स्टीफ टेरेन की, यहाँ पर टेक्योमेट्री की एक्यूरेसी ज़्यादा निकल के आती है। सो टेक्योमेट्री मेथड सूट करता है, so it is suitable for rough और स्टीफ टेरेन, रफ और steep terrain. So tacheometry method क्या होता है और ये कहाँ सूट करता है, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब फील्ड पर जब हम लोग टेक्योमेट्री मेथड करने के लिए जाएंगे तो जिस डिवाइस को यूज किया जाएगा उस डिवाइस को Tacheometer कहा जाता है। सो टेक्योमेट्री के लिए जिस डिवाइस को यूज किया जाता है उसे Tacheometer कहा जाता है। अब डिस्कस कर लेते हैं Tacheometer के बारे में। ये Tacheometer होता क्या है? Tacheometer एक टाइप का ट्रांजिट थियोडोलाइट होता है। सो Tacheometer एक ट्रांजिट थियोडोलाइट होता है।
ट्रांजिट थियोडोलाइट क्या होता है, ये प्रीवियस यूनिट में हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं। एक ऐसा थियोडोलाइट जिसका टेलीस्कोप अपनी हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट वर्टिकल प्लेन में रिवॉल्व करने लगे, इस टाइप के थियोडोलाइट को हम लोग ट्रांजिट थियोडोलाइट कहते हैं। सो Tacheometry फील्ड अपर Tacheometer से की जाती है और Tacheometer एक टाइप का ट्रांजिट थियोडोलाइट होता है जिसमें एक स्टेडिया डायफ्राम होता है। सो Tacheometer में हमें एक स्टेडिया डायफ्राम देखने को मिलेगा। इसे यहां पर मैं नोट करता हूं, स्टेडिया डायफ्राम। ये स्टेडिया डायफ्राम क्या होता है इसे मार्क करके मैं दिखाता हूं यहाँ पर। सो, जब हम किसी डायफ्राम को देखते हैं तो वहां पर हमें क्रॉस हेयर दिखाई देता है, यानी कि एक वर्टिकल हेयर होता है और दूसरा हॉरिजॉन्टल हेयर होता है। स्टेडिया डायफ्राम किसे कहा जाता है? यहाँ पर दो स्टेडिया हेयर्स होते हैं, एक ऊपर और एक नीचे। तो क्रॉस हेयर के जो हॉरिजॉन्टल हेयर होता है उसके ऊपर और उसके नीचे यहाँ पर दो हेयर्स होते हैं, इन्हीं हेयर्स को स्टेडिया डायफ्राम कहा जाता है। इन दोनों के बीच का जो इंटरवल होता है वो फिक्स होता है या कांस्टेंट होता है। नाउ अब बात करते हैं Tacheometer की कुछ एडवांटेज के बारे में। जो टेक्योमेट्री है यहाँ पर हमें कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें एक मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट मिल जाता है। सो, अगर मैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूं तो एक तो हमें यहाँ पर मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट मिल जाता है, दूसरा यहाँ पर हमें एक एडिटिव कांस्टेंट भी मिलता है। Now multiplying और एडिटिव कांस्टेंट क्या होता है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ अगर यहाँ पर देखें तो टेलीस्कोप की मैग्निफिकेशन पावर हाई हमें मिलती है। कुछ बातें और नोट करने की है Tacheometer में, that is Let us suppose ये हमारा ग्राउंड सरफेस है, तो ये है ग्राउंड लेवल। ग्राउंड लेवल पर किसी स्टेशन पर, ग्राउंड के किसी पॉइंट पर मैं इंस्ट्रूमेंट को प्लेस करता हूँ। Let us suppose ये है हमारा Tacheometer. सो मैंने ग्राउंड के किसी पॉइंट पर इंस्ट्रूमेंट को प्लेस किया। हमें डिटरमाइन क्या करना है, हमारा जो इंस्ट्रूमेंट स्टेशन है यहाँ से किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक की डिस्टेंस, कौन से डिस्टेंस, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। जिस पॉइंट तक की डिस्टेंस को हमें डिटरमाइन करना है वहां पर मैंने लेवलिंग स्टाफ को प्लेस किया। नाउ अगर ये वाली distance less than hundred metre निकल के आती है, ये जो लेवलिंग स्टाफ हम लोग यूज कर रहे हैं Tacheometer में, ये नॉर्मल लेवलिंग स्टाफ को यूज किया जा सकता है। अगर यही डिस्टेंस हंड्रेड मीटर से ज़्यादा निकल के आएगी, नॉर्मल लेवलिंग स्टाफ में जो मार्किंग होगी वो इनडिस्टिंक्ट हो जाएगी इस डिस्टेंस की वजह से। इसलिए यहाँ पर लेवलिंग स्टाफ की जगह हम लोग स्टेडिया रॉड को यूज करते हैं। Thank you.